Hello students, this is question number 15 from chapter 6 of NCERT class 9th science. Here we have to complete the table. तो देखिए आपके पास ये टेबल दी हुई है जिसमें परमानेंट टिश्यू है, फिर यहाँ पर सिंपल और कॉम्प्लेक्स है, और फिर यहाँ पर देखिए तीन फिल इन द ब्लैंक्स है। तो इसको आप समझ सकते हैं। देखिए परमानेंट टिश्यू दो तरीके के हमने आपको बताए थे, एक सिंपल होता है और एक कॉम्प्लेक्स होता है। सिंपल भी तीन तरीके के परमानेंट टिश्यू होते हैं। एक हमारे पास होता था पेरेंकाइमा, तो यहाँ पर हम पेरेंकाइमा फिल कर देंगे। Second one collenchyma is given here. Now third one is sclerenchyma, तो वो यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स में आ जाएगा। एंड अब देखिए कॉम्प्लेक्स टिश्यू, जो कॉम्प्लेक्स टिश्यू होते हैं वो हमारे पास दो टाइप के होते हैं, एक होता है साइलम और एक होता है फ्लोएम। तो इस तरीके से तीन जो आपके पास ये ब्लैंक्स थे इनमें आपने आसानी से फिल कर दिया इनके बेसिकली टाइप्स के बेसिस पर।